हेलो एवरीवन गुड मॉनिंग नमस्कार 23 दिसंबर 2020 और आज के दहिंदू निजबेपर को हम लोग डिसकस करेंगे अनालिसिस करेंगे आप लोग इसकी पीडियेप को डाउनलोड कर सकते हैं टेलिग्राम से जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा या सीधा प कंट्रीज ने फ्लाइट जो है बैन कर दिये भारत सरकार ने भारत की सीवल एविशन मिनिस्ट्री ने भी 31 दिसंबर तक कोई भी फ्लाइट जो यूके से ना आएगी ना जाएगी लेकिन इन सब के बाद जैसे आर्टी पीचियार से जो टेस्टिंग करीगी उनमें 20 फ्ला प्रसेजर इसके लिए फॉलो किया जा रहा है प्रॉप पर ली आईशोलेशन करना उनको सेपरेट इन्सेट्इशनल फेसलिटीज प्रॉइड करना ताकि न्यू कर नावरेस के बारे में जिसके बारे में ज्यादा नहीं है उसको जो आप कांटर क्या जासके नीती आयो के मेंबर विके पॉल जो की COVID-19 की वैक्शिन को लेकर या इसको पॉलसी को लेकर लगातार काम कर रहे हैं उन्होंने ये का कि ये इसमें 17 चेंजिज हैं इनके लावा उन्होंने बता कि 70% तक जो है वो इसकी ट्रांसमिजिबिलिटी जो ज़्यादा हो सकती है as compared to normal COVID 19 तो कोई information इसकी properly नहीं है कि new state में है क्या कैसे impact करेगा कैसे transfer हो सकता है कैसे react कर सकता है इनके लावा जो government of India है उन्होंने बैन कर दी लेकिन इन सब के पीच में जो इनको properly एक तरीके से isolation में रखा जाएगा जो पेशेंजर वहां से आएगे ताकि इसको जो फेलने से रोका जासके या इसके spreading को जो है वो counter किया जासकी इसके बाद नीचे जो है वो great Indian bastard के बारे मे great Indian bastard एक important bird कह सकते हैं जो कि अगर आप mapping में देखेंगे थोड़ा सा तो यह जो थार डेजर्ट है जिसमें राजस्तान और पाकिस्तान वाले एरिया के अंदर भी मिलता है और इनका जो number है वो बहुत ही कम रह गया क्योंकि यह लगबग डेट्सों के आसपास सीव दुनिया सब्सक्राइबर में यह बचे हैं तो मिनिस्ट्र ऑफ एनवार्मेंट फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज ने वाइलाइफ कंजर्वेशन सुसाइटे के साथ मिलकर एक तरीके से इनिसेटिव लिया है कि कैसे firefly birds को जो है डाइवर्ट किया जा सकता यह तरीके से कैसे उनको सेव किया जाए उनको critically threatened species में से एक है और इसको कैसे product कर सकते हैं उसके बारे में काम क्या जा रहा है इसके लावा मिनिस्ट्री के इनने एक report भी दी थी नैशनल ग्रीन ट्राइबलन है 2019 के अंदर कि यह जो हाई transmittable यह जो आप देखेंगे wiring है यह कईने कई high voltage transmission जो होता है उनके लिए काफी challenging होने वाला है और यह mostly जो deserts area के अंदर सबसे ज़्यादा मिलते हैं इनके अलावा अगर आप यहां पर देखेंगे और एक century जो काफी important इसमें काम करती है यह इसके लिए जानी जाती हूँ है desert national park century जैसल मेर UPSC में सवाल पूचा गया था और great Indian बस्टर्ड को लेकर किस categories के अंदर है आपको यह information होनी चाहिए कि international union for conservation of nature में जो criteria's and categories को लेकर जो red data book पर present की जाती थी उसके अंदर great Indian बस्टर्ड को कहां पर रखा जाता है किस category के अंदर desert national park century के बारे में आपको थोड़ इस information होनी चाहिए इनके अलावा क्योंकि यह नय के ओल इंडिया मिलता है यह पाकिस्तान के अंदर ही मिलता है तो आ उसके लिए जुरूरी है कि हमें लगातार काम करना पड़ेगा इसके लावाज cbsc के जो examinations है उसको hold कर दिया गए फिर से फेवरेरी के अंदर जो होने वाले थे तो इसका मैं simple से एक चीज discuss करने थी कि जो examinations का होना नहीं होना उसकी वजह से बच्चों के अंदर एक confusions रहता है कि कब होंगे कब नहीं होंगे तो वो clarity नहीं है और union जो education minister नोंने भी कहा कि अभी क्योंकि covid-19 है examination February के अंदर जो है जनवरी के अंदर practical होती थे और February के अंदर examination होते थे क्योंकि ये 10th और 12th की examination है इसके बाद direction decide करते हैं कि बच्चे को किस directions में जाना है किस अपने dreams को complete करना है लेकिन उन सब के बीच में confusion एक clarity ना होना ये कई न कई mental stress भी देता है और इन सब के बाद अगर एक possibility search की कि क्या online examination conduct करवाई जा सकते हैं तो online examination का pattern क्या होगा कैसे conduct कर करवाई जाएंगी इनके बारे में कोई properly चीज़े information हमारे पास नहीं है इसके लावाद जम्मण कस्मेर के अंदर elections conduct करवाए गए वहाँ पर डीडीजी के election जिसको बोलते हैं और पहली बार इस तरह कि चीज़ें वहाँ पर देखने हो को मिला कि अच्छे खासा turn out देखने ह चीज़ें के अंदर तो ये एक confident उनको feel करवाए गा और अपने लोगों को चुनने का एक right देगा इसके बाद page number 8 पे जो है leopard के analysis किया गया इसे में बतायागे कि western घाट जो है 3387 leopard यहां पर है करनाटका के अंदर सबसे जाद और उसके बाद तमिलनाड और केरला के अंदर मि सारी information से मिलेगी जो कि हमारे लिए काफी important है western घाट को आप जानते होंगे कि यह hotspots के अंदर है और North East का इस्टन हिमालिया है वहां पर भी होट स्पोर्ट के अंदर count किया जाते हैं तो भारत के अंदर total जो leopard की population है यह 12,852 यानि 12,852 population है status of leopards in India 2018 की report को जो declare किया गया इस इसमें काफी interesting चीज़े आपको देखने को मिलेगी और यहां पर कुछ जैसे western घाट है नील गरीज है इनके बारे में हमें basic information होना चाहिए western घाट से direct question पूछा था कितने states को touch करता है western घाट यह सवाल भी पूछे जा सकते हैं इनके अलावा यहां पर कई सारी चीज़े इस यह UPSC ने पूछा था सत्यमंगलम tiger reserve को लेकर और I think 2015-16-17 के आसपास का इस हवाल है exactly नहीं पता लेकिन है यह उसी time का और इसके लावा नेलगरी है silent valley why night यह काफी important यहां पर आपको national park wildlife sense जो tiger जो देखने को मिलेंगे इनके लावा बनेर गटा national park भी इसी में count क्या जाएग या और जो इसमें populations को analysis करने का मतलब यह होता है कि एक तरीके से जो human wildlife के interactions होता है यह human wildlife का जो एक तरीके से fight होते एक दूसरे से या एक तरीके से हम देखेंगे कि उनका complex situations हो जाती है relations को कैसे maintain करना class now दोनों के बीच में maintain करना यह important होने वाला है इसके बाद page number 9 पर जो है व तो हमारे प्रधानमंत्री साब ने अलिगर्ड मुस्लिम इंविश्टी का जो session था या एक तरीके से उसको जो संभोधित किया जो चीफ गैस्ट को के रूप में ठीक है इसके अंदर कुछ important बात है उन्होंने बोली उसके बारे हम थोड़ा सा analysis करेंगे अलिगर्ड मुस्लि कुछ words यहां पर pick करें उनको हम धोड़ा देखेंगे उनको उन्होंने का कि हमें अपने निव इंडिया के लिए काम करना पड़ेगा एक साथ मिलकर काम करना पड़ेगा इनके अलावा differences हो सकते हैं लेकिन जब बात आती है national goal की रास्ट्री लक्षेयों की तब हैं हमें अप campus के बारे में discuss किया Alligast Muslim University के role के दिसक हिन किया पूरे country के अंदर इनके अलाबा इनका प्लिटिकल केम्पेन भी था सब का जात सब का विवकास सब का विश्वास करके उसी phase के अंदर उन्हों ने कई सारी चीजे बताई जैसे सवज भारता भ्यान का नोंने बात कई कि सवज भारता भ्यान में से जो है मुस्लिम स्कूल गल्स खासकर जिनका 70 परसेंट जो ड्रोप आउट से 30 परसेंट ड्रोप आउट कम हुआ यानि पहले अगर 70 गल्स जो स्कूल जोड़ देती थी और उन्होंने सर सहीद एहमद खान को रिकॉल करा और कि एवरीज सिटीजन को हर एक नागरिक को जो अपने कॉंस्टिशनल राइट्स को लेकर और उसके फ्यूचर्स के लिए अवेर रहना चाहिए और उसके बारे में काम भी करना चाहिए इसके लावा आलिगड मुस्लिम का जो रोल रहा है चाहिए प्लाजमा बैंक को लेकर हो टेस्टिंग को लेकर हो प्यम केर फंड्स के अंदर जो बड़े संख्या में एक अमाउंट और डिपोजिट कर उस चीज को लेकर हो और कहीने के इनों डिस्क्राइब किया कि मिनी इंडिया की तरह यह है और यहाँ प अथि उन्हों ने इसको पूरे का कि यह एक भारत त्रेश्ट वास वनिंडिया गरेट इंडिया का एक इंपॉर्टEN ज जो है वो परामीटर है वोँन्स को जो वहाँ पर एक तरीके से उंपॉर्मेंट मिल रहा है और स्टुडेंट जो हैँ तर्त फाइब परमेंट की यहां पर उर्दू अरभिक पर्शियन लेंग्वेज में जो रिसर्च किया जाता यह इसलामिक वर्ड से रिलेशन्स को जो कहीं ने कहीं एनरीजी प्रोवाइड करता है वन थाउजन फॉरेंच सुडेंट्स यहां पर केंपस के अंदर है तो यह अपने यहां पर आपको लगे दो चार वर्ड स्पिक करने को अपने आंसर में वहां पिक कर सकते हैं कुछ इंपोर्टेंट चीजे जो इंडिकेट की जाती है जैसे सर सहीद एहमद खान का यहां पर डिसकेशन किया गया तो हमारे हिस्टोरी के अंदर जो हिस्टोरी के अंदर इसके बाद प्राइमिशन रेंदर मोदी को जो अवार्ड दिया गया है डोनल्ड ट्रम गोर्मेंट द्वारा लेजियन ऑफ मेरिट करके अवार्ड है इनके साथ सिंजो अभे जो की यह जपान के पूरो परदान मंत्री थे इसके लवाद स्कोट मौरिषन है इनको भी अवार्ड दिया गया क्योंकि कॉआर्ड ग्रूप के मेमबर आते हैं सारे कि सारे अश्टरली प्राइमिशन स्कोट मौरिषन को सिंजो अभे को और प्राइमिशन नरेंदर मोदी को दिय गया इनमें यह क्यों दिया गया इन्होंने का कि यह important role इन्होंने play किया US India strategic partnership को लेकर और इसको जो रिषिव किया किसने US में भारत के जो ambassador है तरंजीत सिंग संदू ने ठीक है इसको accept किया इनके लावा काफी 42 में शुरू किया गया था United States के जो प्रेजिडेंट थे Franklin D. Roosevelt द्वारा और ये US Armed Forces को ये Foreign Dignities को जो Non-US उनको भी दिया जा सकता था और Generally ये Armed Forces को Heads of State को भी दिया जा सकता है इसमें चार क्टाइगरी जा चीफ कमांडर, कमांडर ओफिशर और लेजन में नेयर करके उस तरह के अवार दिया गये इससे पहले हमारे एक फिल्ड मार्सल रहे है केम करियप इनको जो है ये अवार दिया गया था Legion of Merit करके डिगरी ये चीफ कमांडर थे 1949 में और उस टाइम यूस के प्रेजिडेंट थे Harry S. Truman, Truman Policy भी आप पढ़ेंगे आप Political Science में जब जाएंगे इसके अलावा यहां पर एक Health Data के बारे हम डिसकस किया गया कि भारत के अंदर Two Child Policy की Requirement नहीं इस तरह की डेटा को रिलीज किया गया और इसमें यहां पर बताया गया कि कितने Contraceptives percentage यान कितने Contraceptives को यूज किया जा रहा है और हमारे उसमें क्या Changes देखने को मिलते हैं ठीक है तो यहां पर डेटा बताया कि South India के अंदर well aware है about like कि बच्चा बच्चे के एक प्लानिंग को लेकर यहां पर आप देखेंगे केरला बिहार के अंदर भी awareness बड़ी है इनके लावा अंदर प्रदेश में 70.8% तक जो improvement वहाँ पर या उसके बारे में knowledge है उसके बारे में वह applications किये जा रहे हैं यह काफी important होने वाले हैं इनके अलावा यहां पर census register नहीं बोला है कि सारे states को अपने नेम अपनी डिस्टिक या अपनी जो भी नेम जो change करना area का locality का, colony का, building का वो update करें क्योंकि 2021 में जो decanial census होती है या हर साल जो जनगना होती है उसको जो शुरू किया जाएगा 1800 223 में सुरू कीगी उसके बाद 1881 के अंदर जो है ये regular basis पर हो रही है और इसी कड़ी में ये भारत में census होने वाली 2021 में और ये क्योंकि census काफी important होगी जनगना काफी important होने वाली है किसी भी जाम प्रिस्पेक्टिव से जनगना पर सवाल पूछे जा सकते हैं पूछे गए है और पूछे जाने की पूरी-पूरी संभावना है रहेंगी इसके बाद foreign section में यहाँ पर आप देखेंगे World Health Organization ने वह एक emergency meeting बुलाए किस चीज को लेकर जो new virus के strength देखने को मिले है COVID-19 के England के अंदर UK के अंदर second जैसे China ने slam किया कि जो low बना गया US ने किस को लेकर तिबत के उपर policies को लेकर हो उगर Muslim communities को लेकर हो South China Sea को लेकर हो trade deficits को लेकर हो और recently जो है वो सबसे बड़ा देखने को मिला किसको लेकर COVID-19 का origins को लेकर जो दोनों countries के बीच में एक तरीके से blame game चलता रहता और लगाता रहता रहता उनको allegations सी भी लगाया बहुत सारी companies को ban care tariff को use कर सकते हैं वो दुनिया को परभावित करेगी क्योंकि ये दोनों major economies हैं इनके लावा इसराइल के अंदर ऐसी country बनती जारी है जहां पर political stability नहीं है दो साल में fourth pole वहां पर होने वाले हैं राइट इनके अलावा छोटी छोटी information है for example इसराइल और मॉर्कों के बीच में flight resume कर मॉरकों और सुडान है पांच country होगी जिसके साथ recently उन्होंने डिपलोमेटिक टाइज अप करे हैं और इसराइल को जोगरफिकली अगर आप देखेंगे तो यहां पर काफी important यह country है इसराइल हला कि यहां पर पलिस्तान का map आपको नहीं दिखेगा लेकिन उसको भी उसकी properly इसको properly clarify करना अभी पेंडिंग है इसराइल में कई सारे वर्ड्स काफी important है पहला गाजा स्ट्रीप आपको जुरूद ध्यान हो गोलन हाइट का एक सवाल पूछा था जो यूप्याशी में हमने कवर किया था वो इसराइज इसी में आता है ठीक है इसका लाव वेस्ट बैं रिशनली हुए है जिसमें UAE है इसके बाद बहारीन है और यहाँ पर आप देखेंगे सुदान और यहाँ पर सबसे इंट्रेस्टिंग है मुरको मुरको काफी important है क्योंकि अफ्रीका में जिब्राल्टर जो यहाँ पर आप देखेंगे जिब्राल्टर इसके थ्रू जो एक करेक्ट होते हैं जिबराल्टर स्टेट काफी इंपोर्टेंट है अफ्रिकन कंट्री और यूरोपेन कंट्री इसको करने के लिए तो यहां पर कई सारी चीजे हैं जो हमने कवर करी लास्ट जाएंगे बिजनस सेक्षिन में जो है एक ही न्यूज है और वो न्यूज किया है कि भारत सरकार का जो इंपोर्टेंट प्रोजेक्ट है जिसको हम बोलते है नैशनल इंफरास्ट्रक्टर पाइप्लाइन जिसमें हमने एक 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 यानी 111 लाग करोड रुपे खर्च करने है यह काफी इंटरस्टिंग प्रोजेक्ट है और क्योंकि किसी भी कंट्री में किसी उसमें investment को जो attract करने के लिए investment का करना जुरूरी है और उसके लिए infrastructure को develop करना काफी important होने वाला है तो यह भारत का एक major project है और उसी को लेकर जो government of India कैसे काम करेगी उसको लेकर discuss किया जाता है जनरली आपने पढ़ाओगा FDI को लेकर foreign direct investment हो foreign institutional investment हो वो सारी चीज़े कहीं ने कहीं इसी से जो हाँ relate करती है इसके बाद हम जाएंगे एडिटोरियल पर देखिए editorial में हमारी priority on editorial को cover करने की है जो news में नए है और उसमें कुछ updates है जैसे यहाँ पर पहला article दिया गया है pandemic resilience को लेकर recently कल ही हमने पढ़ा था कि एक committee को गठित करने के बारे में discussion किया गया था जिसमें private hospital को properly monitor किया जाए तो एक parliamentary panel ने standing committee ने home affairs की है उन्होंने ये कात एक comprehensive public health act बनाया जाए जो responsible बनाये लोगों को जो इन hospitals को COVID-19 ने कहीं कहीं reforms को दिखाया कि भारत के अंदर reforms के कितनी requirement है भारत का जो fragmented है अलग-अलग टुकडों में बटावा health system उसको कैसे integrated करने की ज़रूत है 2019 की national health profile को अगर आप analysis करें तो 1000 लोगों पर केवल 0.55 government hospital beds है जो की बहुत कम ये number है इसको कह सकते minimum number की तरह आप देख सकते हैं इनके अलावा अगर आप देखेंगे हमें ये under investment public health system को infrastructure को हमें investment करने की requirement है इसमें जो millions of लोग बच गए है किसको लेकर जो एक तरह के highly commercialized system होता जा रहा है वही मैं बोल रहा था कल भी कि government hospital पर में properly facilities ना होना उसका result क्या है कि private hospital का जो वो एक तरह के सर्ज होना और उसमें properly regulation ना होना ये कई सारी concern जो है create करता है और इसका negative impact होता है और उनने कई सारी suggestion दी for example insurance को लेकर कि properly insurance cover को उनको cover करना होगा इनके अलाबा legal framework के बात हो गाओं के अंदर तो even और भी ज़्यादा situations खराब है क्योंकि healthcare facilities basic healthcare या primary healthcare facility तक भी available नहीं है इनके लाबा यहाँ पर sustainable development goals को हमें हासिल करना है वो तभी होगे जब हम right to health को एक full legal and justicable जो है right लेकर आए अंदर national health policy के अंदर इनके लाबा insurance cover को जो है हमें properly include करना होगा जैसे insurance में generally होता क्या है पहली बात तो इनका premium लगातार बढ़ता जा रहा है इनके लाब senior citizens को इसमें include नहीं किया जा रहा for example लगबग insurance जो होते है उसमें 65 प्लस जो वो उसको count नहीं करते maximum age की तरह दिया जाता है तो immediately इसको age को जो खतम किया जाना चाहिए insurance regulatory development authority of India इसको properly measure करना चाहिए properly जो इसको work करना चाहिए और इस criteria को जो है वो confusion है या एक तरीकेश आप देखेंगे इसमें एक कैप लगाए कि 65 एर से जो ज्यादा को benefits नहीं मिलेंगे वो हटाई जाने चाहिए और properly COVID-19 की जो चीजे है जो प्रोमिस के बाद जो प्रोमिस किया था कि हम healthcare facilities में 5% तक 2.5% तक खर्च करेंगे वो अभी भी किया जाना बाकी है यानि हमें health sector के अंदर health में GDP का 0.5% तक at least खर्च करें ताकि प्रोपल improvement हो हलाकि 0.5% भी ज्यादा नहीं है लेकिन कहीं के improvement लेकर आएगा इसके बाद यहां पर बात की जा रहे है इंसॉल्वेंचिन bankruptcy code को लेकर ये न्यूज में था इंसॉल्वेंचिन bankruptcy code का simple सा मतलब समझा लीजिए दिवालिया को बचाने के लिए जो जो companies दिवालिया हो जाती है उनको कैसे हम बाहर निकाल सकते हैं क्या उसका solutions हो सकते हैं उस पर काम करना तो ये जो लागू किया जाना 2016 का code ये 21st March 2021 तक एक तरीकेश होल्ड कर दिया उसको डिले कर दिया गया है ठीक है इसका reasons क्या है COVID-19 है एकनोमी जो है वो अच्छे से काम नहीं कर रही रिवाइवल नहीं है प्रोपरली और हाला कि अलग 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 इंडिकेटर ये बोलते हैं कि हमारी लास्ट क्योंकि एक important editorial कवर करना है और ये editorial है Paris Agreement को लेकर Paris Agreement के बारे में हमने रिशनली पड़ा था 12 दिसंबर को 5 साल कंप्लीट हो गए Paris Agreement जो है वो climate change को लेकर है कैसे climate दुनिया भर के देश जो है विश्टो को 2% तक या temperature rise होने तक रोक सकते हैं उनके बारे में discussion करना है और कैसे हम लोग जो net zero emissions की तरह बढ़ेंगे इसके बारे में discussion किया गया रिशनली हमारे प्राइमेस्टर साब ने भी इसमें participate किया और कई सारी चीजों के बारे में इन्होंने भी discussion किया है कि 5 साल के इस duration के अंदर एक चीज़े जो important है कि अगर हम देखें COVID-19 का जो है वो rise होना हो वो एक तरीकर से indicate करता है कि हमारे लिए कितना important है environment को protect करना climate change को और climate change जो काफी ज्यादा problematic problem लेकर आएगा तो इसी चीज़ में green recovery के बारे में बात करी 2019 के अंदर European commission ने European green deal के बारे में बात किया था जिसमें उन्होंने का कि next generation जो होगी यू की वो climate neutrality पर काम होगी और इसमें एक तरीके से इन्होंने half a trillion euro जो इसमें खर्च किया जाएग इनके अलावा 2050 तक उन्होंने कहा कि हम एक तरीके से carbon neutrality या greenhouse gases को 55% तक कम करेंगे carbon technologies को लेकर आएगे और इसके अलावा solar photo photovolatike जो cells होते हैं उनके price में भी कमी मिली है इनके अलावा 55% target को अशिव करने के लिए 100 billion euro को खर्च किया जाएगा जो की benefit करेगा 3 trillion dollar तक यह स्टार्ट करें तो इनके अलावा अगर आप देखेंगे climate change को tackle करना किसी एक government की बसकी बात नहीं है यह सब को मिलकर काम करना पड़ेगा इन में इंडिया ने key player की रूप में काम किया और हमने अपने solar और wind energy को जो है काफी improvement देखने को मिला last कुछ दिनों में कुछ सालों के अंदर इनके अलावा भारत का European Union के साथ मिलकर काम किया जा सकता है इसमें जैसे भारत ने कई सारे step उठाए for example international solar alliance हो coalition for disaster resilient infrastructure को लेकर हो leadership group for industry transitions को लेकर हो या recently जो meeting होगे अगले साल 2021 में COP26 Glasgow के अंदर UK के अंदर उसके बारे में बात हो इनके अलावा हमने अपने जो target set किये थे Paris Agreement के तायत 2030 तक कैसे हमें emissions को कम करना है electrical vehicle को promote करना है recently BS6 को लागू करना ये भी कही ने कहीं उसी का एक indication है कैसे हम अपने carbon sink को बढ़ा रहे हैं यानि plantations के थुरू इनके अलावा सबसे interesting बात ये है कि जैसे अमरीका में जोई वाइडन जो प्रिजिडेंट बने हैं उन्होंने अनूस्मेंट किया था कि वो इस deal में फिर से सामि benefit मिलेगा इनके अलावा recoveries को लेकर लगातार काम किया जा रहा है और Paris agreements के जो targets है उनको हासिल करने के लिए सारी countries को मिलकर काम करना पड़ेगा ताकि इन goals को अचीव किया जासके sustainable developments goal को भी अचीव किया जासके और इसके लिए scientist से लेकर businessman policy maker academic civil society और जो आम लोग है उनको मिलक कर काम करना पड़ेगा ताकि climate change का जो असर है वो बहुत जादा negative नहीं हो और हमारे planet को save किया जा सके ताकि आने वाली generations के लिए हमें clean environment के साथ अपने planet को जो हब वो transfer करें और इसके लिए सारी countries को जाए developed हो developing हो सब को मिलकर काम करना पड़ेगा इसके बाद हम questions को देखेंग बायो कार्बन फंड इनिसेटिव फोर सस्टेनेबल फोरेस्ट लेंड्सकेप ये मैनेज किसके दवारा किया जाता है इसके बारे पूछा गया है एसे डेवल्मेंट बैंक है इंटरनेशनल मोनेटरी फंड या अंतरस्टिय मुद्रा कोस युनाइटिड नेशन एनवार्मे क्योशन है आप हिंदी में भी इसका देख सकते हैं हाला कि हिंदी में इन्होंने कुछ खास लिखा नहीं सेम वही चीज़ इंगलीस वाली ही वर इन्होंने यूज करी तो ये किसके दवारा किया जाएगा पहली बात कोई अगर बड़े स्केल पर फोरेस्ट से लेटिड फं और सुर्श करता है तो इसका राइट आंसर होगा वहोगा डी वर्ल्ड बैंक यानि ये जो फंड इनिसे fascinated है वह म२ेटर किया जाता है मैनेज किया जाता है फ्ल्ड स्केल के दवारे ठीक है इसके बाद यहां पर तीन स्टैटमेंट दी गही है कि भारत इनमें से किस किस ग् था भारत ने regional comprehensive economic partnership को जो उसका उसे withdraw कर लिया था तब भी news में था तब भी मैंने बोला था कि सवाल पूछे जाएंगे पूछे जाते रहें और आने वाले time में पूछे जा सकते हैं तो आश्यान में आपको जानते होंगे 10 countries या भारत आश्यान का तो member होई नहीं सकता तो यह logically गलता है second option जो वो कट जाएगा यानि option A और option C यह अपने आप में कट जाएगा right तो हमारे पास दो यह option बचेंगे या तो केवल East Asia Summit का या भारत इनमें से किसी का इपार्ट नहीं है तो East Asia Summit के अगर बात करें तो East Asia Summit में भारत participant है भारत जो member है क्यों देखे 10 Asian countries है आश्यान countries है इनके अलावा यहाँ पर total 18 countries होंगी East Asia Summit के अंदर जिसमें चाइना जापान साउथ कोरिया उपर से यहाँ पर आप देखेंगे राइट चाइना जापान साउथ कोरिया नियूजलेंड और अस्टेलिया इंडिया और रशिया और अमरिका यह 8 countries टोटल होंगे 18 countries हो जाएंगी यानि 8 आश्यान प्लस 8 countries तो भारत जो है कि स्टील प्रोडक्शन इंडस्ट्री के लिए क्या चीज इंपोर्ट करने की रिक्वाइरमेंट है यहाँ पर ध्यान रखिए इन्होंने हता होना चाहिए इसका जो राइट अंसर होगा वो कोकिंग कॉल होगा यह हम इंपोर्ट करते हैं क्योंकि इसका जो भारत में प्रोडक्शन वो बहुत ही कम है इसके बाद क्योशन और फिफ्टी नाइन है फिफ्ट एंड शिक सेडूल जो इंडियन कंस्ट्यूशन की हो किसके बारे में डिसकस करती है ट्राइब्स के जो राइट को प्रड़क्ट करने के लिए यह यह बाउंडरी बिट्विन सेडूल में और बाउंडरी को डेटरवाइन करना यह अग्जेक्टले की सेडूल में तो नहीं है लेकिन फर्स्टेडूल में स्टेट्स के नेम दिया गया है तो यह भी नहीं आएगा तो इसमें जो राइट आंसर होगा वह ट्राइब से लेटेड आएगा क्योंकि एह ही और वही इसका राइट आंसर एज पर ओफिशल आंसर की और वैसे भी एक ही आएगा लोजिकल अगर आपने सेडूल को पढ़ा है इसके बाद यहाँ पर स्टेट्मेंट दी गई यूनियन गवर्मेंट के बारे में कि डिपार्टमेंट ओफ रेवेन्यू जो है वो प्रिप देर करता तो पहली स्टेट्मेंट निकला तो इसका मतलब ऑफिशन ए और ऑफिशन डी जो हो कट हो जाएंगे इसके बाद सेकेंड ऑफिशन देर खाए कि भारत की संचेद नीदी से पार्लियमेंट के अथराइजेशन के बिना पैसा नहीं निकला जा सकता तो यह स्टेट सही नहीं कि हर एक पैसे के लिए आपको पार्लियमेंट के रिक्वाइरमेंट होगी जो केवल सेकेंड आंसर इसमें सही हो जाएगा ठीक है तो आज के दहिंदू निजपेपर में क्योशन सेंसर सेशन में इतना ही और उमेद करते हैं आप लोगों पसंद आएगा और एक इ और चोईस थैंक यू जैहिन